इधर मशहूर गायिका पद्मश्री मालिनी अवस्थी राजधानी भोपाल पहुँची। मालिनी यहाँ मानसरोवर यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन डे में शरीक हुई। इस दौरान उन्होंने स्टूडेंट्स को भारतीय संस्कृति से जुड़े रहने की सलाह दी है। मालिनी अवस्थी से बातचीत की बंसल न्यूज संवाददाता ने।
पद्मश्री मालिनी अवस्थी जी की अगर मैं बात करूं तो अपनी सुरीली आवाज़ से वो लोगों को दीवाना बनाती आई हैं, कायल करती आई हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका बंसल न्यूज़।
जी नमस्ते, नमस्कार।
स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देंगी और कैसा ये आपको कॉन्वोकेशन लगा, कार्यक्रम का आप हिस्सा बनी है?
बहुत बहुत अच्छा लगा। सबसे पहले तो यूनिवर्सिटी का शुक्रिया इस बात के लिए कि उन्होंने मुझे इसमें शामिल किया, और ऐतिहासिक इसलिए कि पहला है और हम लोग उसका अंग बने। आ, बच्चों को आज मैंने जितने भी यहाँ विद्यार्थी हैं उनको मैंने आज यही कहा कि आज से नया रास्ता आप तय करने वाले हैं, आपका नया सफ़र शुरू हो रहा है और इस यात्रा में आपके गुरुओं की भूमिका, जो कुछ विद्या सीखी उसकी बहुत भूमिका आने वाली है। तो बच्चों को यही मैंने बोला कि अपना सफ़र तय करें, जो करें उसमें सर्विस मेंटालिटी रखें, सेवा का भाव। मैंने गीत भी एक सुनाया था शिशु के जन्म का, कि जिसमें एक माँ के भीतर भी यही भाव है कि बच्चे का जन्म हो तो देश की सेवा के लिए हो। लोक का अर्थ ही है जो जन जन के हृदय में बसा हो, वही लोक है। तो लोकगीत भी वो, मैंने कहा बुद्धि से, मन और दिमाग से नहीं, वो कंठ से भी नहीं, हृदय से गाया जाता है। आपके हृदय के भाव है जो आते हैं।
आज के टाइम पर कॉलेजेस में भी सोशल मीडिया का दौर है, लोगों को वो सुनने को नहीं मिलता है, उसको आप कैसे देखती हैं?
लेकिन आप यदि ध्यान दें कि सोशल मीडिया में इस बीच में लगातार जिस तरह के कंटेंट की भरमार आई है, वो ये दिखाता है कि युवाओं की गलती नहीं, वो तो अच्छा देखना चाहते हैं। मैं तो ये मानूंगी कि ये जो जनरल कॉन्शियसनेस है अच्छा सुनने अच्छे सीखने की, वो मनुष्य में सदा से है। परिवार में नहीं मिलेगा तो बाहर देखेगा। पहले ये था कि आपको परिवार में नहीं तो बाहर बताने वाले कौन थे, लेकिन ये जो एक लोकतांत लोक लोकतांत्रिक ढंग से सोशल मीडिया का जो एक बड़ा बड़ा बाढ़ आई है, उसमें अच्छा कंटेंट जिस तरह से लोग देख रहे हैं, मुझे लगता है कि वो ज्ञान ढूंढ रहे हैं, जहां मिलेगा वहां से लेंगे।
तो यहाँ पर हमारे साथ मालिनी अवस्थी जी थी जो बता रही थी किस तरीके से आगे फ्यूचर में बच्चों को बढ़ना चाहिए, संदेश देती हुई नजर आई, भारतीय संस्कृति से जड़ों से जुड़े रहना चाहिए। कहीं ना कहीं बच्चे अपने मुकाम तक पहुंच जाते हैं, जो उनका लक्ष्य होता है वो उसे हासिल कर पाते हैं। कैमरामैन नागेंद्र के साथ प्रगति शर्मा, बंसल न्यूज़, भोपाल।
इस।